Hello friend, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में sleeves की बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन देखेंगे। ये देखिए रेडी होने के बाद हमारा बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा डिज़ाइन लगता है और ये अभी बहुत ट्रेंड में चल रहा है। और ये हमारी जो है जो डिज़ाइन बनी हुई है हमारी ये डोरी से बनी हुई है। तो स्टार्ट करते हैं डिज़ाइन बनाना। तो इसके लिए हमने sleeves पहले से कट करके लिया हुआ है। तो sleeves की यहाँ पर जो लंबाई हमने ली है यहाँ पर लगा है चौदह इंच और नीचे हमारा तीन से चार इंच हमारे यहाँ पर और एक्स्ट्रा बढ़ने वाला है sleeves का लेंथ। और यहाँ पर देखिए इसकी जो बॉटम की चौड़ाई हमने ली है यहाँ पर साढ़े छः इंच रखा हुआ है। और इस तरीके से हमने यहाँ पर एक क्रॉस पट्टी कट करके लिया हुआ है। और इसकी जो चौड़ाई है यहाँ पर हमने रखी है डेढ़ इंच और डेढ़ इंच हमने देखिए इस तरीके से हमें इसे डोरी बनानी है। तो अब हम इसे डोरी बनाएंगे और इसको रखेंगे, sleeves को रखेंगे हम साइड में। तो देखिए डोरी बनाने के लिए हमें सबसे पहले यहाँ पर इसे हम डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर सिलाई करनी है। तो इस तरीके से हम डबल फोल्ड करेंगे। और देखिए एक यहाँ पर जो हमारा दाब है उसमें से एक फुट का जो दाब हमारा है, एक साइड का जो दाब है सिर्फ एक पैर के साइड से हमें यहाँ पर इसे सिलाई करनी है पतली सी। तो आपको सिलाई करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी सिलाई हो चुकी है और ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हमें क्या करना है, डोरी बनाना है। तो इसके लिए हम यहाँ पर लेंगे सुई धागा और इसके देखिए एक साइड का जो कॉर्नर है उसे हम इस तरीके से लॉक कर देंगे सुई से, सुई धागे से। और इसके एक साइड के होल से हमें इस तरीके से डालते हुए दूसरे साइड से हमें यहाँ पर निकालना है इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, पीछे के साइड से हमारा जो फैब्रिक है हम इस तरीके से इसे अपने के साइड में खींचेंगे इस तरीके से। और जब हमारा ये इस तरीके से खींचेंगे तो हमारा आगे की तरफ से हमारे एक पतली सी डोरी यहाँ पर रेडी होगी। ये देखिए इस तरीके से हमारी यहाँ पर डोरी रेडी हो जाएगी। तो आपको रेडी करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो डोरियाँ हैं यहाँ पर रेडी हो चुकी है। अब हम इसे डोरी को रखेंगे साइड में और यहाँ पर हम डिज़ाइन बनाने के लिए यहाँ पर हम फ्लावर का हमारा पेटल रहता है हम उसे कट करेंगे। तो सबसे पहले हम कैनवास को सीधा रखेंगे और इस पे हमें देखिए जैसे हमारी फूल की पंखुड़ी रहती है हमें उसे कट करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर साइज़ लेंगे आ, सवा एक इंच। तो इस तरीके से हमने सवा एक इंच पर मार्क कर लिया। अब हल्का सा राउंड शेप देते हुए हमें यहाँ पर पेटल का मार्किंग कर लेना है। इस तरीके से देखिए हमने मार्किंग कर लिया है। अब हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है फ्लावर का पेटल हमारा कट हो चुका है। इसी को रखते हुए हमें डिज़ाइन बनाना है। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हमने इस तरीके से पेपर ले लिया है और इसके ऊपर हमें सबसे पहले यहाँ पर सीधी लाइन खींचनी है इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए हमारी लाइन तो खींच उठी। अब इन दोनों के बीच में हमारे एक और लाइन खींचना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से ढाई इंच पर हम इस तरीके से रखते हुए ढाई ढाई इंच पर हमें यहाँ पर मार्क कर लेना है। अब हम इसे भी सभी पॉइंट को मिलाते हुए हमें यहाँ पर भी सीधी लाइन बना लेनी है। तो यहाँ पर देखिए हमें डिज़ाइन बनाने के लिए हमें इन दोनों के बीच में भी एक सेंटर मार्क करना है। तो यहाँ पर हम सवा एक इंच का हमें इस तरीके से सेंटर मार्क कर लेना है।
तो यहाँ पर देखिए हमारा सवा सवा इंच पर हमने मार्क कर लिया है। अब इन सभी पॉइंट को भी मिलाते हुए हमें यहाँ पर सीधी लाइन बना लेनी है। तो यहाँ पर हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब देखिए यहाँ पर से हमें नीचे के साइड से हमें यहाँ पर इस तरीके से हमें यहाँ पर सवा इंच पर हमें, सवा एक इंच पर हमें इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है। तो ऐसे ही आपको सभी मार्किंग को करके दिखाते थे कि सवा इंच हमारा इस तरीके से 1.25 जो हमारा रहता है, वैसे उसे हम यहाँ पर सवा एक इंच बोलते हैं। तो यहाँ पर हमें इस तरीके से सवा एक एक इंच पर हमें लेते हुए यहाँ पर मार्क कर लेना है दोनों साइड में। तो ऐसे ही हम यहाँ पर भी मार्क कर लिए, ये देखिए। अब हमें क्या करना है, इन सभी पॉइंट को, दोनों पॉइंट को इस तरीके से मिलाते हुए हमें सीधी लाइन बना लेनी है इस तरीके से। तो आपको बनाकर दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारे यहाँ पर सभी बॉक्स हमारा बन चुका है। अब हम लेंगे अपना पेटल और देखिए पेटल को इस तरीके से रखेंगे और इसके सेंटर में मिलाते हुए हमें रखना है और इसके लिए हम यहाँ पर सेंटर सबसे पहले पेटल्स के सेंटर को मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो पेटल है हमने उसे मार्किंग कर लिया है सेंटर को। ये देखिए इसे हम थोड़ा अच्छे से डार्क कर लेते हैं। ये देखिए अब इन सभी पॉइंट पर हम इस तरीके से सेंटर मिलाते हुए हमें यहाँ पर इसके साइड साइड से इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है। ये देखिए इस तरीके से ऐसे ही हमें सभी पॉइंट पर, जैसे देखिए हमारा यहाँ पर चार लाइन इस तरीके से दिख रहा है, तो इन्हीं चारों लाइनों पर हमें इस तरीके से रखते हुए यहाँ पर पेटल को इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारा ये चौथा पेटल भी हम यहाँ पर ड्रॉ कर लेंगे। तो ऐसे ही हमें सभी फ्लावर के पेटल को इसी तरीके से ड्रॉ कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इस तरीके से ड्रॉ कर लिया है। अब हम लेंगे डोरी और डोरी की मदद से हम यहाँ पर बनाएंगे डिज़ाइन। तो सबसे पहले हमें डोरी को इस तरीके से सेंटर में लेते हुए हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है डोरी इस तरीके से हमने सिल लिया है। अब हमें क्या करना है, इन सभी डोरियों से हमें यहाँ पर छोटे-छोटे फ्लावर को, फ्लावर के इस तरीके से हमारा जो पेटल यहाँ पर हमने ड्रॉ किया था उसी के ऊपर हमें इस तरीके से डोरी रखेंगे और डोरियों को इस तरीके से रखते हुए हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। देखिए जैसे हमारे पेटल्स गए हुए हैं सेम हमें उसी पॉइंट पर रखते हुए इन्हीं डोरियों को हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। तो देखिए जैसे हमारा राउंड शेप में यहाँ पर पेटल्स हमारे सभी गए हुए हैं, हमें सेम उसी मार्किंग पर रखते हुए हमें उसी शेप पर हमें इस डोरी को रखना है और उसी डोरी पर हमें रखते हुए इस फ्लावर को यहाँ पर सिल लेना है।
तो फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकॉन है उससे भी क्लिक कीजिए, जिससे मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप ऐसे ही नए नए वीडियो देखते रहे और नए नए डिज़ाइन आप सीखते रहें। तो यहाँ पर हमारा जो यहाँ पर देखिए फ्लावर का डिज़ाइन है, यहाँ पर हमारा रेडी हो चुका है। अब हमारा जो डिज़ाइन बीच में हमारी इस तरीके से हमारी यहाँ पर जो डोरियाँ हैं हम इसे कट कर लेंगे। इस तरीके से हम यहाँ पर कट कर लेंगे और यहाँ पर हमारा देखिए इस तरीके से हमारा फ्लावर बन चुका है। ऐसे हम आपको एक और बनाकर दिखाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर से सेंटर से ही इस तरीके से हमें यहाँ पर डोरी को रखना है। और जैसे हमारी यहाँ पर मार्किंग हुई थी, हमारी देखिए पेटल की जितनी भी हमारी जैसे मार्किंग हुई थी सेम उसी पेटल पर डिज़ाइन पर हमें यहाँ पर डोरी को रखना है और रखते हुए हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो फ्लावर है यहाँ पर हमारा रेडी हो चुका है, सेकेंड वाला भी। तो अब हम यहाँ से भी इसके सेंटर से इस तरीके से डोरी को कट कर लेंगे और यहाँ पर देखिए हमारा दो ऐसा रेडी हो चुका है। ऐसे ही हमें सभी रेडी कर लेनी है। तो देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पर हमारा जो फ्लावर का डिज़ाइन है यहाँ पर रेडी हो चुका है। अब हम इसके सेंटर में हम लगाएंगे इस तरीके का हमारा हाफ मोती यहाँ पर इसके सेंटर में। और यहाँ पर लगाने के लिए, मोती लगाने के लिए हमने इस तरीके से फैब्रिक ग्लू लिया हुआ है और इसके सेंटर में हम यहाँ पर देखिए फैब्रिक ग्लू को इस तरीके से रखेंगे, लगाएंगे और इसके ऊपर ही हमें हाफ जो हमारा हाफ यहाँ पर मोती है इसको हम इस तरीके से यहाँ पर अटैच कर लेंगे। और आगे का जो डिज़ाइन बनाते तक हमारा ये जो हमारा जो मोती है ये सूख जाएगा, ड्राई हो जाएगा हमारा, तो हम आगे इसे यूज़ कर सकेंगे। इसलिए मैं पहले यहाँ पर मोती को इस तरीके से अटैच कर ले रही हूँ। तो इसको रखते हैं हम सूखने के लिए। अब इसके आगे का जो डिज़ाइन है हम उसको रेडी करते हैं। तो डिज़ाइन बनाने के लिए हम यहाँ पर कटवर्क बनाएंगे। तो कटवर्क बनाने के लिए हमने कैनवास लिया हुआ है। तो इसकी चौड़ाई हमारे साढ़े चार इंच है और इसकी टोटल लंबाई हमारे यहाँ पर साढ़े आठ इंच है और इसे हमने डबल फोल्ड में रखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहाँ पर एक सीधी लाइन बनाएंगे इस तरीके से आधा इंच का गैप लेते हुए। अब यहाँ पर हम इस हाफ सर्कल की मदद से हम यहाँ पर कटवर्क रेडी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा हाफ सर्कल यहाँ पर हम सबसे पहले इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और हमारा जहाँ फोल्डेड वाला पार्ट है उसी पार्ट पर रखते हुए हम यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर मार्किंग करेंगे। उसके बाद हमें देखिए इसे हाफ सर्कल को हम इस तरीके से ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद जैसे हमारी हाफ सर्कल की मार्किंग है, अरे सॉरी हाफ सर्कल का शेप है, वैसे हमें यहाँ पर मार्किंग कर लेनी है। तो आपको मार्किंग करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारी मार्किंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसी को कट कर लेंगे। तो जैसे हमारी मार्किंग हुई है सेम हमें उसी पॉइंट पर लेते हुए इसे कट कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो कटवर्क है इस तरीके से रेडी हो चुका है। अब हम इसे फैब्रिक के ऊपर रखते हुए पेस्ट कर लेना है। तो यहाँ पर हमने देखिए पेस्ट कर लिया और साथ में हमने इसे इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए यहाँ पर रखा है। और हमारा जैसे कटवर्क था उसी कटवर्क के साइड साइड से हमारा कैनवास के साइड साइड से हमारे हमें यहाँ पर इसे सिलाई कर लेनी है। तो जैसे हमारी डिज़ाइन गई है राउंड शेप में, हमें उसी पॉइंट को लेते हुए सेम हमें यहाँ पर सिलाई करनी है। तो देखिए यहाँ पर हमारा जो है स्टिचिंग यहाँ पर हो चुकी है कटवर्क का। ये देखिए इस तरीके से पीछे के साइड से। अब देखिए हमें यहाँ पर हमारा इस कटवर्क को हमें कट कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा हल्का सा फैब्रिक हमें यहाँ पर छोड़ते हुए इसे कट करना है जिससे ये खुले ना सिलाई। तो देखिए हमारे यहाँ पर कट हो चुका है। अब हम इसमें छोटे छोटे कट कर लेंगे। जहाँ पर हमारा वी शेप है वहाँ पर हम छोटे छोटे कट लगा लेंगे इस तरीके से। अब हम यहाँ पर सीधा कर लेंगे इसे। तो देखिए इस तरीके से हम आपको सीधा करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारा सीधा हो चुका है। अब हम इसे आयन कर लेंगे तो आयन करके दिखाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने आयन कर लिया है। अब हमें जिस साइड में कैनवास वाला पार्ट है हम सबसे पहले इसे सिलाई कर लेंगे। यह हमारा रफ स्टिच रहेगा, हम इसे बाद में ओपन कर लेंगे, सिलाई को खोल लेंगे हम। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। तो हमने यहाँ पर सिलाई कर लिया है। अब हमें इसके पीछे साइड का जो हमारा फैब्रिक है हम इसे भी अंदर साइड में लेते हुए देखिए इस तरीके से हमें दोनों को मिलाते हुए यहाँ पर इस तरीके से रखना है और यहाँ पर अंदर साइड से लेते हुए हमें यहाँ पर सिलाई कर लेनी है। तो यहाँ पर जो पीछे वाला पार्ट है हम इस तरीके से दोनों पार्ट को इस तरीके से मिलाते हुए रखेंगे। तो एक बार आपको फिर से दिखाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमारा पहला वाला पार्ट तो सिलाई हुआ है, अब दूसरे वाले पार्ट को हम इस तरीके से लेंगे और सिलाई कर लेंगे। तो आपको सिलाई करके दिखाते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो है सिलाई हमारी हो चुकी है और यहाँ पर देखिए हमने सिलाई कर लिया है। और हमारे यहाँ पर जो पहला हमने सिलाई किया था हमारे कैनवास वाले पर, हमने हमें उस उस वाले सिलाई को यहाँ पर रिमूव कर लेना है, निकाल लेना है हमें। तो देखिए इस तरीके से हमने इसे निकाल लिया है। अब हमारे देखिए साइड में अब हम लेंगे अपना sleeves और sleeves को इस तरीके से डबल फोल्ड करते हुए हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर आपको सिलाई करके दिखाते हैं। तो इस तरीके से हमने इसे डबल फोल्ड कर लिया है। अब हम इस पर सिलाई कर लेंगे।
तो यहाँ पर देखिए हमारी सिलाई हो चुकी है। ये देखिए अब लेंगे हम अपना डिज़ाइन। इस तरीके से हमने जो फ्लावर रेडी किया था इसमें हम इन दोनों को अटैच करने के लिए इस तरीके से सुई धागे की मदद से हम यहाँ पर मोती और हमारे देखिए इन दोनों को अटैच कर लेंगे। तो दोनों के बीच में हमें इस तरीके से मोती से इन दोनों sleeves को हमें यहाँ पर डिज़ाइन और हमारे sleeves को इस तरीके से हमें यहाँ पर अटैच करना है। तो इसको हम दो से तीन बार इस तरीके से हम यहाँ पर सिलाई करेंगे और यहाँ पर टाइटली हम यहाँ पर इसे नॉट दे देंगे जिससे ये खुलेगा नहीं। तो आपको सिलाई करके दिखाते हैं। तो देखिए हमारा इस तरीके से हमने यहाँ पर तीन से चार बार हम यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। ऐसे ही हमें सभी इसी तरीके से हमें इन सभी पॉइंट को हमें इसी तरीके से मोती की मदद से हमें यहाँ पर दोनों पॉइंटों को मिलाते हुए हमारा sleeves और फ्लावर का जो डिज़ाइन है इस तरीके से हम दोनों पॉइंट पर हमें इस तरीके से सेंटर में हमें यहाँ पर मोती को अटैच करना है और ऐसे ही अटैच करते हुए हमें यहाँ पर डिज़ाइन को रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम पीछे की साइड से इस तरीके से लेते हुए हम यहाँ पर लॉक कर लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो है डिज़ाइन इस तरीके से हमने रेडी किया है। अब आगे का भी हमें यहाँ पर उसी प्रोसेस से हमें इन दोनों को यहाँ पर अटैच कर लेना है। तो आपको अटैच करके दिखाते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमारे यहाँ पर sleeves को दोनों नीचे का हमारा जो कटवर्क है और sleeves हमने दोनों को अटैच कर लिया है और ये बहुत ही प्यारा और खूबसूरत सा हमारा डिज़ाइन यहाँ पर रेडी हो चुका है फ्रेंड। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट में ज़रूर बताना और चैनल को सब्सक्राइब।